हेलो फ्रेंड्स, आपका मेरे और वीडियो में स्वागत है। आज हम कोल्ड फॉर्म स्ट्रक्चर के और न्यूमेरिकल देखेंगे, जिसमें हम आज कॉलम सेक्शन को देखेंगे, ठीक है। क्योंकि इसकी जो जो प्रॉपर्टी होती है सेक्शन की, उसकी हमें आईएस कोड में नहीं मिलेगी। जो हमारा आईएस कोड है 811, उसके अंदर इसकी प्रॉपर्टी नहीं होती। तो पहले इसकी प्रॉपर्टी फाइंड करना सीखेंगे, फिर इसको सोल्व करेंगे। तो कोल्ड फॉर्म स्ट्रक्चर में ही आता है ये भी हमारा, ठीक है। तो हमने एक टाइप का न्यूमेरिकल तो देख लिया था, जिसका बटन आपको आई, आई बटन में मिल जाएगा, ठीक है, यहाँ पर दिखेगा आपको, आई बटन में दिख जाएगा। तो आप वो वीडियो देख सकते हैं इससे पहले, क्योंकि वो अगर समझ लेंगे तो इसको समझने में आसानी होगी थोड़ी, ठीक है। तो चलिए अब इसको स्टार्ट करते हैं, कैसे करेंगे। तो सबसे पहले हम हमारे पास क्वेश्चन में क्या गिवन है, find the column section property. मतलब हमें कॉलम सेक्शन की इसकी, ये सेक्शन हमारा, इसकी प्रॉपर्टी फाइंड करनी है, ठीक है, क्योंकि ये फिगर गिवन है हमें, ठीक है। एंड अगर फिगर गिवन भी ना हो तो बन जाएगी, आराम से बन जाती है, आपको मैं बता दूंगा कभी क्वेश्चन आता है तो। An allowable load for the column section so in the figure, ठीक है। The effective length of the column, जो इफेक्टिव लेंथ दी है वो कितनी दी है, थ्री मीटर। और एफ वाई की वैल्यू, अगर एफ वाई की वैल्यू बाई चांस गिवन भी नहीं है ना, तो आपको हमेशा टू थर्टी फाइव लेनी है, ठीक है। टू थर्टी फाइव ये आपको याद रखना है, मैं पहले बता चुका हूँ, ये आपको याद रखना है। अगर क्वेश्चन में कभी गिवन भी नहीं हो ना, तो हमेशा आपको यही वैल्यू लेनी है, ठीक है, हमेशा यही वैल्यू कंसिडर करनी है। तो चलिए अब इस न्यूमेरिकल को सोल्व करते हैं। तो सबसे पहले हम इसमें निकालते हैं लीनियर प्रॉपर्टी, ठीक है। एस के दुग्गल का क्वेश्चन है, ठीक है, आपके पास हो तो। तो ये इस टाइप का मैंने कराया नहीं था, वो सिर्फ एक दूसरा इसी टाइप कराया था। सबसे पहले हम निकालते हैं लीनियर प्रॉपर्टी। तो लीनियर प्रॉपर्टी के लिए आपको एक फॉर्मूला याद रखना है, ठीक है। रे, ये रेडियस का है, इसका फॉर्मूला है हमारा आर इक्वल्स टू हमारी ये जो रेडियस होगी ना इंटरनल तक की, ये ये जो है ना यहाँ से यहाँ तक की अगर देखते हैं ना हम, ये वाली रेडियस, ये 2.4 है, तो ये रेडियस, ठीक है, इसको छोटा आर मान लेते हैं, ठीक है, प्लस इंटरनल वाले rectangular portion, circular rectangular portion तक की, और half of thickness, half of इसकी थिकनेस, ठीक है, ये थिकनेस हाफ, इसका हाफ ले लेंगे थिकनेस का, तो ये कितनी है, ये हमारी है 1.6। अब ये 1.6 कैसे है, जैसे हमें ये पता ही है कितनी दी हुई है, 4, तो 4 माइनस, अगर हम इसको माइनस कर देंगे तो इसकी ये बची हुई थिकनेस निकल आएगी, ठीक है, ऐसे निकाल लेंगे हम। तो 4 माइनस टू पॉइंट फोर तो कितना आएगा 1.6, ठीक है, ये तो हमारी आ गई, तो कितना आ जाएगा 0.8। तो ये फॉर्मूला याद रखना है एक हमें, ठीक है, ये हमारा पहला फॉर्मूला हो गया जो हमें याद रखना है। तो इसके बाद हमारी क्या आ जाएगी, रेडियस ऑफ द कॉर्नर, तो कॉर्नर की रेडियस निकल आई है हमारी, ठीक है।
कॉर्नर की रेडियस निकल आई, फिर हमें निकालनी है length of the corner. Length of the corner क्या हो जाएगी, ये ये डिस्टेंस इतनी, ठीक है, ये निकालनी है हमें। तो ये कितनी हो जाएगी, इसका फॉर्मूला याद रखना है, ठीक है, इसका भी यही फॉर्मूला होता है one point five seven R. ये दूसरा फॉर्मूला हमें याद रखना है इस स्टेप में, ठीक है, ये दूसरा फॉर्मूला हो गया हमारा। तो इसको 1.57 आर हम निकाल चुके हैं, ये निकल के आया हमारा, यहाँ डाल देंगे तो हमारा आर निकल आएगा। तो हमें सी एक्स एक्स की वैल्यू निकालें, इसका फॉर्मूला भी हमें याद रखना है, ये 0.637 आर, ये फॉर्मूले याद रखने हमें अगर हमें प्रॉपर्टी निकालनी है, ठीक है। तीन फॉर्मूले हो गए हमारे यहाँ, और बाकी चीज यहाँ से अब बाकी चीज आराम से निकल जाएगी। लेंथ हमारी कितनी हो जाएगी टोटल, ये 112 है, तो अगर हम यहाँ तक देखते तो ये भी 112 होगा, यहाँ तक देखते हैं, ठीक है। तो 112 चार बार हो गया, 112 इंटू फोर टाइम, ठीक है, प्लस और कितना हो गया, फोर टाइम ऑफ रेडियस है, corner, length of the corner है, ठीक है, ये लेंथ ऑफ द कॉर्नर है फोर टाइम, तो four time of length of corner कितनी होगी, 5.024, तो हमारी कितनी निकल के आएगी, 468.1 एम एम, ठीक है। यही इसमें किया हुआ है, ये टू इंटू ट्वेल्व, इसको दो बार लिख दिया है बस, यही किया हुआ है सेम टू सेम। तो ये हमारी निकल के गई लेंथ। तो ये सब हम लीनियर प्रॉपर्टी निकाल रहे हैं जो हम I S code से, जब दूसरी फिगर होती थी हमने पिछले न्यूमेरिकल किया था उसमें कैसी फिगर थी, ऐसी टाइप की हैट टाइप फिगर थी, ठीक है। तो उसमें तो हमने कर लिया था किससे, I S code से हमारी सारी प्रॉपर्टी गिवन होती है, पर जब नहीं हो तो आपको ऐसे निकालनी है, ठीक है। तो आपको कभी ऐसा न्यूमेरिकल आता है तो ऐसी निकालनी है सारी प्रॉपर्टी। तो हमारा एक फॉर्मूला तो ये हो गया, दूसरा फॉर्मूला ये हो गया, तीसरा फॉर्मूला ये हो गया, और ये हम सिंपल निकाल ही सकते हैं टोटल लेंथ, ठीक है, पूरी ये पूरी लेंथ टोटल, ठीक है, ये पूरी, और हमारा एरिया भी हो जाएगा। हमारी लेंथ निकल गई, ये पूरी लेंथ निकल गई, इस लेंथ को अगर सीधा रख दे तो हमारी ये अगर, और ये अगर हम देखें अंदर की तो इसकी थिकनेस इंटू कर देंगे तो एरिया निकल आएगा हमारा। तो थिकनेस इंटू कर दिया, हमारा एरिया निकल के आ गया। और हम मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालेंगे आई एक्स एक्सिस की, ठीक है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकाल लेंगे, हमारी मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो निकल के आएगी ना, अब आगे देखते हैं जो ये मोमेंट ऑफ इनर्शिया यहाँ से निकल के आई है, इसके बाद क्या करना होता है। इसके बाद ये हमारी मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकल के आई थी, उसको हम थिकनेस से इंटू कर देंगे ना तो हमारी एक्चुअल मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकल के आ जाएगी जो हमें चाहिए, ठीक है, जो हमारी यूज होगी। तो उसको थिकनेस से इंटू कर देंगे, ठीक है, थिकनेस सेवन पॉइंट सिक्स थिकनेस से इंटू कर देंगे, ठीक है। तो हमारी ये निकल के आएगी एक्चुअल मोमेंट ऑफ इनर्शिया। अब हमारी आई एक्स एक्स आ चुकी है, तो ये फॉर्मूला हमें याद रखना है, ठीक है, ये वाला फॉर्मूला है। अब निकालना हमें आर, आर निकालने के लिए हमें ये फॉर्मूला याद रखना है, under root I X X by A. A B हम निकाल चुके, आई बी हम निकाल चुके, तो हमारी ये निकल के आएगी 4.6 सेंटीमीटर। तो ये निकाल लेंगे, बड़ी सिंपल है। इसके बाद हमें एफ निकालना है, ठीक है। सारी चीज हम पिछले लेक्चर में डिस्कस कर चुके हैं, हमने एक महीना हो गया उसको बनाए, उस पर रिस्पॉन्स नहीं आया था अभी, तो इसलिए लेट बनाए, ठीक है। अभी एक रिस्पॉन्स आया तो मैंने जल्दी बना दिया है, ठीक है।
तो zero point six F Y तो इसको एफ वाई से इंटू कर देंगे, एफ वाई हमारा कितना है 235, तो इसको 0.6 से इंटू कर देंगे तो हमारी निकल आएगी एफ की वैल्यू, ठीक है। तो फिर अब हमें क्या कैलकुलेट क्या करना है, form factor. Form factor calculate करने के लिए हमें क्या चाहिए, इफेक्टिव विड्थ। इफेक्टिव विड्थ चाहिए और चाहिए हमें इफेक्टिव एरिया, दोनों चीज चाहिए हमें। तो दोनों चीज अभी हम कैलकुलेट करेंगे, इफेक्टिव विड्थ और इफेक्टिव एरिया। पर उससे पहले हम W by T limiting check कर लेते हैं, ठीक है। W by T limiting check कर लेते हैं। तो उसमें जो हमारी दूस-, पिछले न्यूमेरिकल में क्या था, उसमें फॉर्मूला अलग था, पर जब भी हमारा ऐसा, ऐसी शेप वाला कोई भी फिगर दिखेगा ना, तो हमें फॉर्मूला ये वाला लगाना है, ठीक है। ये कॉलम वाला कभी भी दिखेगा, स्क्वायर सर्कुलर कॉर्नर वाला, स्क्वायर सर्कुलर कॉर्नर से होलो वाला, तो हमेशा ये फॉर्मूला लगाना है। यहाँ 478 हो जाएगा हमारा, ठीक है। याद रखना, ये फॉर्मूला याद रखना, ठीक है। I S code में गिवन नहीं है तो ये याद रखना है, ठीक है। तो इसमें सिंपल डाल देंगे, एफ की वैल्यू यहाँ से निकाल चुके हैं हम, ठीक है, 478, तो डब्ल्यू बाई टी लिमिटिंग की वैल्यू निकल के आएगी, ठीक है। ये लिमिटिंग की वैल्यू है। और हमारी डब्ल्यू बाई टी, डब्ल्यू कितना हमारा 112 है, ठीक है, ये लेंथ, ठीक है, डब्ल्यू 112 है और थिकनेस 1.6 है। तो ये जो वैल्यू है ये हमारी इससे ज्यादा है, तो ठीक है, हमारा ओके है। तो इसके बाद अब हम निकालेंगे इफेक्टिव विड्थ, अब निकालेंगे इफेक्टिव विड्थ, वो हमारा ये बी है, ठीक है। अब इसको कैसे निकालेंगे, तो ये फॉर्मूला में याद रखना है, ये फॉर्मूला एक और हमें याद रखना है, ठीक है। ये फॉर्मूला इफेक्टिव विड्थ के लिए हमें याद रखना है। तो हमारे पास क्या किया है, डब्ल्यू बाई टी निकाल चुके हम, ये रहा, ठीक है। एफ निकाल चुके हम, ये भी निकाल चुके हैं, ठीक है। और हमारी थिकनेस भी हमें गिवन है, तो हम बी निकाल सकते हैं। तो यहाँ से हमारी बी की वैल्यू आ जाएगी। जब बी की वैल्यू आ जाएगी तो हम उससे फिर बी की पहले बी निकाल लेते हैं, हम बी फिर उसके बाद बताता हूँ क्या करना है। तो हमारी जैसे ये सारी फॉर्मूले में वैल्यू डाल दी, तो ये बी बाई टी है, ठीक है। तो फिर लास्ट में फिर ये टी से इंटू कर दिया, थिकनेस आ गई हमारी, ठीक है। तो हमारी ये बी की वैल्यू आ गई। अब जो ये बी की वैल्यू आई है ना 74.8, इसको 2 से डिवाइड कर देना है, तो हमारी कितनी निकल के आएगी, 37.4, 37.4 आएगी। ये हमारी इफेक्टिव विड्थ थी, उसको 2 से फिर डिवाइड कर देना है, ठीक है। 2 से डिवाइड कर देंगे तो ये हमारी ये निकल के आएगी, मैं दिखाता हूँ, ये 37.4, तो ये 37.4 ये हमारी इफेक्टिव विड्थ है जो यूज हो रही होगी, ठीक है। ये हमारी है इफेक्टिव विड्थ, हमें सिर्फ इसका कैलकुलेट करना है सब कुछ। इसको हम माइनस कर देंगे इस वाले पोर्शन को, ये, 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 तो ये निकल के seventy four, thirty seven point four और 37.4, तो बीच में हमारा कितना जाएगा वो वैल्यू हमारी निकल के आ जाएगी, वो बचेगी हमारी। जब हमारा कितना आ गया था, ये निकल के कितनी आई थी टोटल, निकल के आई थी हमारी सेवेंटी फोर पॉइंट एट तो एक सौ बारह था तो उसमें से सेवेंटी फोर पॉइंट एट माइनस कर देंगे। तो कितना निकल के आएगा? ये निकल आएगा थर्टी सेवन पॉइंट टू ठीक है, ये हमारी निकल के आ जाएगी। तो ये हमारी निकल के आएगी थर्टी सेवन पॉइंट टू ठीक है, ये थर्टी सेवन पॉइंट फोर आ गई, हो चुकी है हमारी। तो इसके बाद हम इफ़ेक्टिव एरिया निकालेंगे। अभी हम, हमारा जो एक्चुअल एरिया हम निकाला था, वो कुछ आया था, वो हमारा आया था सेवन फोर्टी एट पॉइंट कुछ आया था समथिंग ठीक है? तो हमने वो अप्रोक्सीमेटली सेवन फोर्टी नाइन मान लिया, ठीक है? तो उसमें से अब हमें माइनस करना है four time of thirty seven point two into इसकी थिकनेस तो यहाँ भी एरिया निकलेगा ना, ये कौन सा एरिया है? ये एरिया है। तो मतलब इसकी थिकनेस है कुछ, ये थिकनेस है तो ये वन पॉइंट सिक्स है, ठीक है? ये कितनी है लेंथ ये thirty seven point two into thirty seven point two अब कितने टोटल ये चार है तो ये तो एक का एरिया निकला तो चार से इंटू कर देंगे तो चार का एरिया निकल आएगा। तो टोटल एरिया में से जब हम ये माइनस कर देंगे चारों का तो हमारा इफ़ेक्टिव एरिया निकल आएगा। तो ये हमारा इफ़ेक्टिव एरिया ऐसे आ जाएगा। तो इफ़ेक्टिव एरिया कितना है? पाँच सौ दस पॉइंट नौ दो। ठीक है, ये निकल के आ गया हमारा। अब इसके बाद क्या करेंगे? हम एक form factor निकालना है। form factor का होता है A effective divide by actual area निकाल देंगे हम सिंपल सा form factor इसके zero point six eight two हमारी वैल्यू आ जाएगी। इसके बाद हम निकालेंगे सीसी ठीक है, ये फॉर्मूला आपको I S code में मिल जाएगा 801 I S code में, ठीक है? ठीक है, उसको आराम से देख सकते हैं इस फॉर्मूले को, सारी वैल्यू डालनी है तो आपको सीसी की वैल्यू निकल आएगी। तो सीसी की वैल्यू आ गई तो एल बाय आर लिमिटिंग निकाल लेंगे अब। ये बाकी सारे स्टेप अब वैसे ही है जैसे हमने पिछले लास्ट न्यूमेरिकल में किए थे, बाकी अब सारी चीज़ सेम है, ठीक है। तो आप, मैं अभी जल्दी जल्दी बता देता हूँ, आप वो वीडियो देखेंगे तो अच्छे से आपको समझ आ जाएगा, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूँगा, ठीक है। तो C C by under root Q, तो सीधी सी वैल्यू डालेंगे तो एल बाय आर लिमिटिंग की वैल्यू निकल आएगी। ऐसी फिर एल बाय are की निकाल लेंगे, तो एल बाई are की वैल्यू अगर इस लिमिटिंग से कम आती है तो हमारा ओके है सेक्शन, ठीक है। तो हम पूरा सोल्व कर सकते हैं इसे, ठीक है। तो ये हमारी आ गई है, तो पूरा सोल्व कर लेंगे। तो हेंस ये वाला फॉर्मूला भी आपको I S code में मिल जाएगा, ठीक है, I S code में मिल जाएगा, ठीक है, 801 में, ठीक है। और ये सब तो मैं बता ही चुका हूँ कैसे सारी वैल्यू डालनी है, सारी वैल्यू डाल देंगे, कैलकुलेटर होगा यूज पे एग्जाम में तो आराम से आप सोल्व कर लेंगे इसको, ठीक है। और ये के एल बाय are भी बता चुका हूँ मैं, ठीक है। ये के एल बाय are किसके इक्वल होता है, ये के एल बाय are होता है हमारा इसके इक्वल, ठीक है। ये मैं समझा चुका हूँ पिछले लेक्चर में कैसे होता है, तो आप वो लेक्चर देखेंगे तो आपको और अच्छा क्लियर होगा इसकी बाकी सारी चीज़ें, क्योंकि इसमें मैंने ज़्यादा जल्दी बताया ना, तो अभी क्योंकि मेरा मेरे खुद के एग्जाम चल रहे हैं तो इसलिए मैं थोड़ा जल्दी बता दिया, ठीक है। बाकी आप पूछेंगे और तो मैं वो बता दूंगा।
तो twelve by twenty three into zero point six eight two into बाकी सारी ये वैल्यू डालनी है आपको, सीधी सी वैल्यू निकल के आएगी, और जो वैल्यू निकल के आएगी उसको फिर एरिया से इंटू कर देना है। तो एलोएबल लोड निकल आएगा हमारा टोटल, ये निकल के आया एक का, ठीक है। तो पूरा टोटल लोड निकालने के लिए हम पूरा इंटू कर देंगे, तो कितना निकल के आया seventy six point four five newton per M square. तो इसको हम इंटू कर देंगे इसके एरिया से, कौन सा एरिया है, एक्चुअल एरिया, ठीक है, इफेक्टिव एरिया नहीं है, ठीक है, ये ध्यान रखना है, ठीक है। ये वो सेवन फोर्टी नाइन के पास ले लिया था वहाँ पर, यहाँ सेवन फोर्टी एट वापस वही ले लिया, ठीक है, तो ज़्यादा कंफ्यूज नहीं होना है। तो न्यूटन में निकल के आएगी, किलो न्यूटन में चेंज कर देंगे, किलो न्यूटन में बताएंगे तो छोटी हो जाती है ना, तो ये ज़्यादा बेटर रहता है। तो बस इतना ही कैलकुलेट करना था, इस क्वेश्चन में ये पूछा हुआ था। बाकी और आपको कुछ पूछना हो तो मेरा फ़ोन नंबर और ग्रुप भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, मेरे पर्सनल मैसेज कर लीजिएगा WhatsApp पे, ठीक है, कॉल मत करना ज़्यादा। तो WhatsApp पे अगर आपको कोई और डाउट हो तो वहाँ पूछ सकते हैं। बाकी thank you for watching, please like share and subscribe.